Hello friends, how are you? कैसे हैं आप सभी दोस्तों? आज की क्लास में हम शुरू करने जा रहे हैं एक नया सब्जेक्ट, एक नया topic, and that is what income tax, and that is what income tax. अपनी रेगुलर लाइफ में आपने कई बार इसके बारे में सुना होगा, लोगों को डिस्कस करते हुए, ठीक है, सलाह मशवरा करते हुए, न्यूज में सुना होगा, न्यूज़पेपर्स में सुना होगा। तो income tax बेसिकली है क्या, इसकी चार्जेबिलिटी क्या है, इसके लिए क्या क्या सेक्शंस हमें अप्लाई करने पड़ते हैं, वो तमाम चीजें हम इस सब्जेक्ट के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। हमने नॉर्मली क्या सुना income tax के बारे में? भाई income tax पे किया गया, income tax की ड्यू डेट आ गई, किसी ने income tax पे नहीं करा उसको पेनल्टी देनी पड़ी, income tax वालों की रेट पड़ी। ये तमाम चीजें हम अपनी डेली लाइफ में डेफिनेटली सुनते ही सुनते हैं। ठीक, पापा की income है, income tax बचाने के लिए वो कुछ पॉलिसीज को फॉलो करते हैं, ठीक है, उस एक ड्यू डेट पर income tax को पे किया जाता है। ये सारी की सारी चीजें जो हम रेगुलर बेसिस पर सुनते हैं वो सभी डील करती हैं इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के साथ, and that is what income tax. ठीक है, सरकार द्वारा बनाए गए वो सारे कानून वो क्या हैं जिसके अकॉर्डिंगली हम किसी की income पर tax लगाते हैं, किस तरह से income को क्लासीफाई करा जाता है, वो सारी की सारी चीजें हम इस सब्जेक्ट में कवर करने वाले हैं दोस्तों। ठीक है, तो काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक होगा और डेफिनेटली आज की एक रेगुलर लाइफ में अगर हम देखें, एक कॉमर्स स्टूडेंट के लिए, एक प्रोफेशनल स्टूडेंट के लिए बहुत जरूरी है कि उसको income tax की नॉलेज तो डेफिनेटली होनी चाहिए। इसके अलावा भी हालांकि बहुत सारे tax हैं, पर हाँ, जो सबसे पहले एक तरह से कोई सलाह लेता है दूसरे की, दूसरे की हेल्प लेता है, तो डेफिनेटली वो income tax से रिलेटेड ही होती है। क्लियर? तो सबसे पहले तो दोस्तों हमें यह जानना है कि आखिरकार income tax होता क्या है। देखिए, शुरू करेंगे हम किस वर्ड से, tax. और tax की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों ये क्या होता है? Tax is a compulsory payment. Tax क्या होता है? कंपल्सरी पेमेंट होती है जो हमें गवर्नमेंट को करनी पड़ती है। गवर्नमेंट ने कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए हुए हैं, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन है, गवर्नमेंट के लॉज हैं, ठीक है, और उसके अकॉर्डिंगली अगर हम अपनी कोई भी पर्टिकुलर income जनरेट करते हैं, कोई भी गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन करते हैं, तो उस पर tax पे करना होता है। मैं अभी income tax की बात नहीं कर रहा हूं, मैं सिर्फ tax वर्ड की बात कर रहा हूं। So tax is what? A compulsory payment to government under a prescribed law, under a prescribed law. ठीक है, तो उसे हम tax का नाम देते हैं। अब ये tax आगे चलकर क्लासिफाई करा जाता है दो पार्ट्स में। ठीक है, ये tax जो है हम उसे आगे चलकर दो पार्ट्स में क्लासिफाई करते हैं। एक होता है दोस्तों डायरेक्ट tax और एक होता है इनडायरेक्ट tax. और डेफिनेटली अपनी इनिशियल क्लासेस में, इनिशियल स्टेजेस में हम डायरेक्ट और इनडायरेक्ट tax के बारे में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। ठीक है, मैं बस एक थोड़ा सा ओवरव्यू दूंगा कि अगर मैं बात कर रहा हूं किसकी, डायरेक्ट tax की, I am discussing about what, direct tax. तो डायरेक्ट tax का मतलब क्या है? Tax paid by those on which On which it is imposed, on which it is imposed. Tax उसने पे करा जिस पर लगाया गया था, एक बेसिक सी अंडरस्टैंडिंग, डायरेक्टली पे करा जिस पर वो इंपोज हुआ था। और इनडायरेक्ट tax जो नॉर्मली शॉपकीपर हमारे साथ करते हैं, ठीक है, tax गवर्नमेंट ने उनके ऊपर लिवाइड करा है, लेकिन वो हम हमारे बिल में जोड़ देते हैं और हम उनको पे करते हैं, ठीक है। So indirect tax is tax levied on a person but partly और wholly, but partly और wholly paid by other. Normally wholly होता है भाई, सीधी सी बात है, पूरी तरीके से ही ट्रांसफर कर दिया जाता है, पेड by अदर। सबसे इंटरेस्टिंग बात जो इन दोनों में, डायरेक्ट tax में और इनडायरेक्ट tax में डिफरेंस की निकल के आती है कि जो बर्डन है tax का, burden of tax not transferable. जो एक तरह से बर्डन है भाई जिसके ऊपर इंपोज करा है, मेरी income है, मेरा tax है, तो डेफिनेटली ऑब्वियसली बात क्या निकल के आती है, मैं ही पे करूंगा। मैं आपसे बोलूं कि आप पे कर दोगे क्या? नहीं, आप मानोगे सर आपका tax है, आप पे करिए, हम रिस्पॉन्सिबल थोड़ी ना इसके लिए। सिमिलरली ऐसे ही अगर मैं इनडायरेक्ट tax की बात करूं तो इसमें जो बर्डन होता है डेफिनेटली वो ट्रांसफरेबल होता है, बर्डन ट्रांसफर हो जाता है। भाई गवर्नमेंट ने जो tax है वो लिवाइड करा, फॉर एग्जांपल जीएसटी की अगर मैं बात करूं, जीएसटी लिवाइड किया गया रेस्टोरेंट वाले के ऊपर, शॉपकीपर के ऊपर, लेकिन उसने आपके बिल में ऐड करके आपकी जेब से निकलवा लिया, तो ऑब्वियसली जो बर्डन है वो एक तरह से जो एक्चुअल कस्टमर है उसके ऊपर ट्रांसफर किया गया। Okay, so that is the classification of tax. Tax को दो पार्ट में डिवाइड करा गया, डायरेक्ट tax और इनडायरेक्ट tax. ओके दोस्तों, जो हमारा सब्जेक्ट है वो एग्जाम्पल है, income tax is an example of direct tax, income tax, ठीक है। और अगर मैं बात करूं इनडायरेक्ट tax की तो जीएसटी, ये भी हम आने वाली कुछ क्लासेस में शुरू करने वाले हैं, इसको लेकर कंप्यूटेशन, इनके लॉज वगैरह, ये भी हम कुछ क्लासेस बाद शुरू कर देंगे। लेकिन अगर मैं बात करूं किसकी, income tax की, जो हमारा सब्जेक्ट का दायरा है, तो वो क्या होता है, डायरेक्ट tax. भाई जिसकी income है उसके ऊपर लिवाइड होगा, उसको पे करना पड़ेगा। ओके, सो ये तो हमने अभी सिर्फ एक क्लासिफिकेशन की बात करी कि किस तरह से जो income tax है वो किस कैटेगरी में लाई करता है। अब सवाल ये उठता है कि जो income tax है उससे रिलेटेड जो प्रोविजंस हैं, जो लॉज हैं, जो सारे के सारे नियम हैं, उसकी कहानी क्या है। ठीक है भाई, जैसे एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल की income 9 लाख रुपए, मैंने अज्यूम कर लिया, एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल की income 9 लाख रुपए है, उस पर कितना tax लगेगा? वो अपने tax को अगर सेव करना चाहे, थोड़ा बचाना चाहे, तो किस तरह से बचाएगा? वो 9 लाख रुपए किस प्रकार कैलकुलेट होकर हमारे सामने आए, ये जो सारी की सारी चीजें हैं, सारे के सारे प्रोविजन हैं, उसी से रिलेटेड हमें पढ़ना है income tax लॉस। क्या पढ़ना है? Income tax laws. So what is income tax, इसके सारे लॉस क्या हैं, आइए शुरू करते हैं दोस्तों। सो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर मैं बात करूं what is income tax is, so income tax Tax is combined study, income tax is combined study of, एक income है उसको income को फाइंड करना है और उस income के ऊपर tax लगाना है। जिस तरीके से बोल दिया गया उतना आसान नहीं है भाई। income tax का मतलब क्या कि income पर लगाया गया tax, ठीक है, जो इंडिविजुअल income कमाएगा उसके ऊपर tax लग जाएगा। लेकिन क्या इतना आसान है? नहीं, इसके लिए बहुत सारे जो प्रोविजंस हैं, बहुत सारे जो लॉज हैं, उनको फॉलो अप करना पड़ता है। वो लॉज क्या हैं? So income tax is a combined study of, सबसे पहले point A, income tax act 1961, income tax act 1961। हमारे income tax का जो प्रोविजंस हैं, जो लॉज हैं, किस income को किस तरह से डिवाइड किया जाएगा, उसके लिए टैक्सेबिलिटी के क्या क्या प्रोविजन होंगे। ऑब्वियसली हम जानते हैं भाई, कोई भी नियम अगर बनता है तो हमारे संसद में उसको पास किया जाता है, तब जाके वो कानून बनता है, एक्ट बनता है। तो ऐसे ही income से रिलेटेड जो हमारा एक्ट है, यानी कि income tax एक्ट, वो कब बना? 1961 में। 1961 में। सर ये तो बहुत पुराना है, तब से पुराना कानून चलता आ रहा है, बहुत टाइम हो गया, 50 साल से 65-55 साल से भी ऊपर हो गया। नया नहीं आया क्या? नहीं, ऐसा नहीं होता है, ठीक है, नया आएगा ऑब्वियसली आ सकता है, लेकिन ये नहीं है कि जो 1961 में लॉ में लिखा हुआ था वही फॉलो हो रहा है। नहीं, अमेंडमेंट होती रहती है, उसमें चेंजेस जो हैं उनके प्रोविजंस में अप टू डेट आते रहते हैं। That is what amendments, उसे हम क्या कहते हैं? अमेंडमेंट्स कहते हैं। ठीक उसी तरीके से नेक्स्ट टॉपिक आपका, सिर्फ खाली income tax एक्ट 1961 का ही ध्यान नहीं रखा जाता, income tax rule, income tax rule जो 1962 में आया। What is income tax rule? Basically authority. क्या अथॉरिटी? जब भी कोई भी एक्ट बनता है तो एक्ट जो है पावर देता है पर्टिकुलर डिपार्टमेंट को, पर्टिकुलर सेक्शन को, सरकार की किसी ब्रांच को या सरकार को भी, कोई भी जो उस लॉ में अपने अकॉर्डिंगली जो चेंजेस हैं वो ला सकते हैं। अपने अकॉर्डिंगली मतलब कंट्री के डेवलपमेंट के लिए, कंट्री की पॉलिसीज के हिसाब से उसमें रूल्स ला सकते हैं, नहीं उसमें चेंजेस ला सकते हैं, नहीं। तो ऑब्वियसली जो income tax रूल 1961 है वो अथॉरिटी को लेकर है, ठीक है, कि भाई जो tax से रिलेटेड नियम है उसमें अगर चेंज लाना हो, पॉलिसी चेंज करनी हो, उसको अपग्रेड करना हो, तो वो अथॉरिटी किसके पास रहेगी, वो चेंजेस कौन कौन ला सकते हैं, तो वो अथॉरिटी income tax रूल में दी गई है। मैं आपको बता दूं ये अथॉरिटी किसके पास है? CBDT, central board of direct taxation, central board of direct taxation, जो income tax के प्रोविजंस को, पॉलिसीज को देखता है। क्लियर? <clears throat> तो दो चीजें जो income tax के लिए हम पढ़ते हैं, income tax act 1961 and income tax rule 1962, ठीक है, 61 एंड 62। और जो अथॉरिटी है जैसे मैंने बोला रूल में, वो CBDT, central board of direct taxation के पास है। इसके अलावा दोस्तों एनुअल Annual finance act, एक तरह से जो हर साल बजट पेश होता है हमारा, ठीक है, ये उसी का हिस्सा होता है एनुअल फाइनेंस एक्ट। भाई जैसे आपने सुना होगा ना, गवर्नमेंट अनाउंसमेंट करती है कि हमने इतनी income फ्री कर दी है, इतनी सेविंग करने पर आपका tax माफ हो जाएगा। हर साल जो income tax के स्लैब्स हैं वो चेंज होते हैं। मैंने भी बोला ना आपको कि income tax एक्ट जो 1961 में लिखा बना था वही सारा का सारा फॉलो नहीं हो रहा, उसमें अमेंडमेंट आती रहती है। तो वो अमेंडमेंट जैसे बजट में होती है, हर साल हमारे फाइनेंस मिनिस्टर बजट को पेश करते हैं, तो उसे क्या कहा जाता है? Annual finance act. क्या कहा जाता है? एनुअल फाइनेंस एक्ट, जो नॉर्मली ऑब्वियसली आपका बजट में होता है। और उसके अंदर सारे नियम, भाई इतनी income माफ हो गई, ये नया नियम आएगा, इस पर tax लगेगा, इस पर नहीं लगेगा, वो चीजें सारी की सारी इसके अंदर होती हैं, तो इनका भी ध्यान रखना पड़ता है। इसके अलावा next point is circulars issued by CBDT, again Central Board of Direct Taxation, ठीक है, circular issued by CBDT। Sir ये क्या है? देखो जैसा कि मैंने बताया कि जो अथॉरिटी है रूल्स बनाने की वो सीबीडीटी के पास है, मतलब जो उनको income tax रूल के अकॉर्डिंग मिली है। तो इन बिटवीन भाई देखो, जो बजट है हमारा एनुअल फाइनेंस एक्ट, वो आपका फरवरी मार्च में आ जाता है, 1 अप्रैल से लागू हो जाता है, और उसके बाद उसके सारे प्रोविजन 31 मार्च अगले साल तक चलते हैं। उससे अगले साल के लिए फिर नया बजट आता है, ये कहानी चलती रहती है, आप लोगों को इसके बारे में जानकारी होगी। अब क्योंकि जो बजट है ऑब्वियसली वो लागू हो जाता है 1 अप्रैल से, ठीक है, जो नियम नए कानून में, नए फाइनेंस एक्ट में आते हैं। अब और आप जानते हैं कि जब भी कोई एक्ट पास होता है, कभी कोई बजट पास होता है, संसद में उसके ऊपर काफी बहस करी जाती है, अपना पक्ष विपक्ष जो है अपने बातें रखते हैं। मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल किसी पर्टिकुलर इशू पर, भाई जो एक तरह से फाइनेंस बिल है, जो बजट पेश होता है, उसमें तो बहुत सारी चीजें होती हैं। मान लीजिए कुछ तथ्यों पर, कुछ पॉइंट्स पर जो एग्री है सारी की सारी पार्टी, वो नहीं होती, ठीक है भाई, नहीं वो कहते हैं कि ये पॉइंट गलत है, आपको उसमें चेंज लाना चाहिए वगैरह वगैरह। अब एक पॉइंट की वजह से तो पूरा का पूरा बजट नहीं रुक सकता ना, ठीक है, बाकी चीजें तो आपको अप्लाई करनी पड़ेगी। आप कह रहे हैं कुछ पॉइंट्स को चेंज करना है, ओके ठीक है, हम उनको रोक देते हैं, क्लियर। तो भाई फरवरी मार्च में जब बजट पर बहस हुई तो बजट पास हो गया, लेकिन उन 2-3 पॉइंट्स को अभी साइड में रखा गया कि इनके ऊपर दोबारा से विचार विमर्श किया जाएगा। अब मान लीजिए, अब सीधी सी बात है, मार्च में का सिलसिला है, 1 अप्रैल आ गया, लेकिन उन पॉइंट्स पर अभी कोई भी अनाउंसमेंट नहीं आई। मई आ गया, जून आ गया, 2-3 महीने के बाद उनके ऊपर रिसर्च करने के बाद मान लीजिए अब तय हो गया कि भाई हाँ इस पॉइंट को हम चेंज करेंगे, इस income पर tax लगेगा, इस पर नहीं लगेगा, वो उन्हें सलाह मशवरा करके तय कर लिया है, ठीक है। अब साल के बीच में दोबारा से तो संसद की कार्यवाही, दोबारा से प्राइम मिनिस्टर आएंगे, पूरा बजट पढ़ेंगे, वो तो नहीं होगा ना, नहीं। उस पॉइंट को ऑब्वियसली कौन, जिसके पास अथॉरिटी है, यानी कि Central Board of Direct Taxation, वो न्यूज़पेपर के जरिए, जर्नल के जरिए, टीवी एडवर्टीजमेंट के जरिए, ठीक है, अपना सर्कुलर संदेशा पहुंचा देंगे।
कि भाई ये नियम रह गया था, इसमें चेंज आया है, ऑब्वियसली आपको इस चीज को फॉलो करना पड़ेगा। That is an example of circular issued by CBDT। ऐसे ही इसी तरह भाई जैसे आपको आप पूछेगा पेरेंट्स से, जो सैलरीड लोग होते हैं, उन्हें 31 ऑफ जुलाई तक, डेट आगे पीछे होती रहती है वैसे, 31 ऑफ जुलाई तक अपना income tax जमा कराना होता है। लेकिन कई बार गवर्नमेंट डेट बढ़ा देती है, भाई उसको बढ़ाकर अगस्त तक कर दिया, 5 अगस्त कर दिया, 15 अगस्त कर दिया, 31 ऑफ अगस्त कर दिया, ठीक है। तो वो जानकारी कौन देता है? सीबीडीटी, अपने सर्कुलर्स इशू करके, नेट के जरिए, न्यूज़पेपर्स के जरिए। तो ये सब चीजें क्या हैं आपकी? Circulars issued by CBDT। And the last point is what? Judicial decisions. Judicial decisions. Okay, so what is judicial decision is my friends? भाई कई बारी जो प्रावधान, जो नियम income tax एक्ट में लागू हुए हैं, जो बनाए गए हैं, जो रूल्स बनाए गए हैं, उनमें कुछ तोड़ मरोड़ करके किसी ने मैनिपुलेशन करके या कुछ लूप होल्स का फायदा उठाकर अपनी income को tax से बचा लिया, अपनी income को tax से बचा लिया कि भाई इस income पर tax नहीं लगेगा। लेकिन सरकार का कहना है, बोर्ड का कहना है कि नहीं, it is taxable, ठीक है। तो वो अपना मत पेश करते हैं दूसरे वाले व्यक्ति कि नहीं, इस पे तो income tax नहीं लगेगा, ये लिखा हुआ है। गवर्नमेंट कहती है नहीं, आपने इसमें मैनिपुलेशन करी है। तो कहने का मतलब दोनों पार्टी अभी एग्री नहीं हो रही है, तो उसका फिर केस में, उसका केस चलता है कोर्ट में। अब कोर्ट का डिसीजन आने में टाइम लग जाता है, 1 साल, 2 साल, 5 साल, 10 साल भी लग जाते हैं। लेकिन जब डिसीजन आता है, जब भी कोई डिसीजन आएगा तो वो एक लॉ बन जाता है, वो नियम बन जाता है कि भाई आगे से अगर ऐसा कोई इंसिडेंट हुआ तो उस पर ये वाली चीज अप्लाई हो जाएगी जो इस क्या कहते हैं केस का डिसीजन था, जो इस हेयरिंग का फाइनल डिसीजन था। तो ऐसी चीजों को क्या बोला जाता है? Judicial decisions. Income tax calculate करते टाइम उन पर्टिकुलर प्रोविजंस पर जो कोर्ट ने फैसला सुनाया है, आगे के लिए उनको फॉलो करा जाएगा। क्लियर? तो ये सारे के सारे पॉइंट्स दोस्तों income tax को बनाते हैं मिलकर। जो नियम है, जो रूल्स हैं, वो तमाम चीजें इसके अंदर लिखी हुई हैं, ठीक है। सबसे पहला क्या, जो हमारा एक्ट आया income tax एक्ट 1961। दूसरा income tax रूल अथॉरिटी, ठीक है, जो इंप्लीमेंट करेंगे, जो पॉलिसीज बनाएंगे, किसके पास है? सीबीडीटी के पास, ठीक है। और जैसा मैंने बोला 1961 में जो कुछ लिखा गया वो नहीं रहता, जो मतलब एग्जैक्टली उसमें हमें चेंजेस लाने पड़ते हैं, अपग्रेड उसको करना पड़ता है। वो अपग्रेडेशन कैसे होती है? एनुअल फाइनेंस एक्ट, बजट आता है हर साल, उसमें भी होती है, सीबीडीटी अपने आप भी करता है। कोई जानकारी, कोई पॉलिसी चेंज करनी है, सर्कुलर्स इशूड by सीबीडीटी, उन्हें फॉलो करा जाता है। और साथ ही अगर कुछ केसेस चल रहे हैं income tax को लेकर और उनका फाइनल रिजल्ट आता है, तो these judicial decisions are also used to calculate income and further income tax. Clear दोस्तों? तो ये है आपका एक तरह से ब्यौरा कि income tax किस तरीके से कैलकुलेट होता है, किन किन प्रोविजंस का हम इस्तेमाल करते हैं। तो वो ये 5 चीजें हम यहाँ पे देख रहे हैं। क्लियर दोस्तों? That is what income tax works, ठीक है। income tax का काम क्या है। अब आगे अगली हेडिंग पर आते हैं दोस्तों।
नेक्स्ट हेडिंग हमारे सामने है कि भाई income tax देगा कौन, ठीक है, income tax देगा कौन? सर आप दोगे, सर हमारे पेरेंट्स देते हैं, ठीक है, और भी बहुत सारे लोग हैं हमारे जो रिलेटिव्स हैं, आपके फ्रेंड्स हैं, वो income tax देते हैं, अच्छी बात है। लेकिन ऑब्वियसली इन सब की कैटेगरी क्या है, इनको किस तरीके से डिफाइन करा गया है, किस तरह से सेक्शन बनाए गए हैं income tax के लिए, आइए उसकी बात कर लेते हैं। तो मैं आपको बता दूं, जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग आ रही है हमारे सामने वो ये है कि every person is liable to pay tax, liable to pay tax whose total income exceed the maximum limit of non taxable income। और इसे क्या कहा जाता है? स्लैब। इसे क्या कहा जाता है? स्लैब। दोस्तों अगर हम बात करें यहां पर, every person is liable to pay tax whose total income, total income दोस्तों नेक्स्ट क्लास में हम कैलकुलेट करना सीखेंगे। टोटल income का मतलब वेरी सिंपल, कहां कहां से उसने पैसा कमाया, किस किस तरीके से कमाया, अपने बिजनेस से कमाया, ठीक है, अपने जॉब करता था उससे कमाया, उसके पास प्रॉपर्टी पड़ी हुई थी वो बेचती उससे कमाया। तो बहुत सारी वेराइटीज हैं जिससे हम income जो है जनरेट कर सकते हैं। सबको जोड़ दो तो वो क्या बन जाएगा? income, टोटल income बन जाएगा, ठीक है। अगर टोटल income एक्सीड कर जाती है मैक्सिमम लिमिट और ऑफ नॉन टैक्सेबल income, जिसे स्लैब रेट कहा जाता है, भाई इतने income पर tax नहीं लगेगा, उससे ज्यादा 5%, उससे ज्यादा 20%, जो अलग अलग स्लैब रेट्स होते हैं, आपने इसके बारे में भी जानकारी ली होगी कहीं ना कहीं। अगर नहीं तो ये टॉपिक भी टोटल income और tax कैसे लगता है वो हम नेक्स्ट क्लास में शुरू करने वाले हैं बेसिक्स के बाद। लेकिन इसमें दोस्तों सबसे मेन वर्ड, इस डेफिनेशन में, इस सेंटेंस में जो सबसे मेन वर्ड है हमारे सामने वो कौन सा है, और वो है पर्सन। सर क्या बात कर रहे हो, पर्सन इंसान, सीधी सी बात है, that's it, खत्म। इसको इतनी इंपॉर्टेंस देने की क्या बात है, बहुत जरूरी है दोस्तों। पर्सन की जो एक डेफिनेशन है, जो इसकी डेफिनेशन दी गई है हमारे लॉ में, income tax लॉ में, ठीक है, वो बहुत बड़ी है और इसके अंदर तमाम चीजों को कवर करा गया है। तो वो कौन कौन है, पर्सन कौन होते हैं, अगर हम बात करें भाई, अगर हम पर्सन की बात कर रहे हैं, पर्सन इंक्लूड्स कौन कौन पर्सन के अंदर आएगा। सबसे पहला पॉइंट इंडिविजुअल्स, इंडिविजुअल्स, ठीक है, मैं, आप, आपके पेरेंट्स, आपके फ्रेंड्स, आपके रिलेटिव्स, these are individuals. ये आपका डेफिनेटली पर्सन की डेफिनेशन के अंदर आते हैं। सर पर्सन और इंडिविजुअल तो ऑब्वियसली दोनों सेम ही तो हो गए, नहीं, अभी आगे पॉइंट्स आप देखेंगे तो आपको डिफरेंस पता चलेगा, ठीक है। सो इंडिविजुअल्स पहला पार्ट जो पर्सन में इंक्लूड होता है, these are the individuals are liable to pay tax, अगर उनकी जो मैक्सिमम लिमिट है नॉन टैक्सेबल income की वो एक्सीड हो जाती है तो। Next point HUF, Hindu undivided families, ठीक है, आपने प्राइमरी स्टडीज में, not primary studies मतलब कॉमर्स की प्राइमरी स्टडी लाइक 11th 12th, इसमें आपने HUF के बारे में पढ़ा होगा। एक फैमिली कंबाइंड बिजनेस जो अपने एक पर्टिकुलर बिजनेस में एंगेज रहते हैं, HUF उनकी फॉर्म्ड होती है, तो उसको भी एक अलग प्रोविजन की तरह, एक अलग पर्सन की तरह ट्रीट करा गया है, ठीक है। HUF में बहुत सारे इंडिविजुअल्स हो गए, लेकिन income कंबाइंड बेसिस पर काउंट होती है और उसको कहा जाता है आपका क्या, Hindu undivided family business income. Okay, next point is partnership firm. Partnership firm, okay, that's it. A and B are partners in the ratio of blah blah blah, ये टर्म्स हैं। तो वहां पर A और B ऑब्वियसली दोनों अलग अलग क्या हैं, इंडिविजुअल्स हैं, दोनों अलग अलग क्या हैं, इंडिविजुअल्स हैं, लेकिन उनकी income अलग अलग लेवल पर एज एन इंडिविजुअल हम ट्रीट नहीं करेंगे, क्योंकि अगर वो पार्टनरशिप में है तो उनकी पार्टनरशिप का एक नाम है, एक आइडेंटिटी है, तो उन पर जो भी लॉ एप्लीकेबल होगा, जो भी नियम लगाए जाएंगे income tax के लिए, वो एज अ पार्टनरशिप फर्म लगाया जाएगा, एज एन पार्टनरशिप फर्म लगाया जाएगा कि भाई ए और बी दोनों अलग अलग नहीं है, दोनों एक हैं, दोनों के फर्म का, अपनी पार्टनरशिप फर्म का एक नाम है, तो उस नाम को ट्रीट करा जाएगा। Clear sir? और मान लीजिए अलग अलग सोल प्रोप्राइटरशिप है तो सोल प्रोप्राइटरशिप तो फिर वो इंडिविजुअली हो गया, that is treated as what, individual. ठीक ऐसे ही नेक्स्ट पॉइंट आपका कंपनी, एक upper level association of persons, ठीक है, तो कंपनी को भी एज एन इंडिविजुअल he treat करा जाता है। ऑल दो कंपनी के लिए उसके डायरेक्टर जो हैं वो लायबल हैं, वो एक कंपनी के बिहाफ पर काम करते हैं, लेकिन ऑब्वियसली कंपनी की अपनी एक सेपरेट आइडेंटिटी होती है, चलाते डायरेक्टर्स हैं, ठीक है, लेकिन कंपनी एज एन कंपनी ही उसको ट्रीट करा जाता है, उसका नाम अलग चलता है। Next point E, local authority. Local authority, जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें, मैं दिल्ली की बात करता हूं, तो NDMC, New Delhi Municipal Corporation, MCD, Municipal Corporation of Delhi, ठीक है, मुंबई जाएंगे तो BMC, Bombay Municipal Corporation etcetera. तो एक तरह से जो दिल्ली जल बोर्ड, ठीक है, तो एक तरह से जो हमारे एरिया की म्युनिसिपल अथॉरिटीज होती हैं बहुत सारी जो काम को संभालती हैं, these are local authority, एक पर्टिकुलर एरिया को संभालने के लिए, उसमें पानी की समस्याएं, बिजली की समस्याएं, उनका रख रखाव, वो सब ये काम करते हैं। तो लोकल अथॉरिटी को भी एक अलग पर्सन की तरह ट्रीट करा जाएगा, क्योंकि जो income है वो पूरी अथॉरिटी की होती है, जो एक्सपेंडिचर है वो पूरी अथॉरिटी के होते हैं, तो कंबाइंड बेसिस पर as a local authority, as a person उसको ट्रीट करा जाएगा। नेक्स्ट is ABCDEF, ठीक है, that is what आपका आर्टिफिशियल Judicial person, AJP। Sir अब ये क्या है? ये दोस्तों आपके स्कूल्स, ये दोस्तों आपके कॉलेजेस, ये दोस्तों आपके इंस्टीट्यूशंस लाइक ICAI, ठीक है, ICMAI, ठीक है, ICSI etcetera, ठीक है, कॉलेज भी सारे इसी में आ गए, इवन मंदिर, मस्जिद, चर्च एटसेट्रा, मतलब जो भी एक तरह से एक आर्टिफिशियली वर्क कर रहे हैं। अगर मैं बात करूं, जब आप अपने स्कूल की, कॉलेज की, इंस्टीट्यूशंस की फीस पे करते हो और उसके लिए ड्राफ्ट तैयार करते हो, फॉर्म भरते हो, तो उस पर ऑब्वियसली हम उस पर्टिकुलर इंडिविजुअल का नाम नहीं लिख रहे हैं जो एक तरह से जो उसके खाते में जाएगा। वो जो फीस है डेफिनेटली वो किसके अकाउंट में जाती है? स्कूल के अपने अकाउंट में जाती है, कॉलेज के अपने अकाउंट में जाती है। चलाने वाले उसके सेक्रेटरीज होते हैं, उसके प्रिंसिपल्स होते हैं, they are bounded to inform about the institution, वो बाउंड है उस काम को करने के लिए। लेकिन जो एक तरह से स्टैंप है, जो सील है, वो किसकी काम करती है? वो काम करती है इंस्टीट्यूशन की, और उन्हें कहा जाता है आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन। मंदिर है, मस्जिद है, गुरुद्वाराज है, चर्च है, इनमें हम ऑब्वियसली डोनेशन देते हैं, तो वो क्या है? वो उस पर्टिकुलर रिलीजियस ट्रस्ट की क्या है? income है। तो उसमें उस पूरे मंदिर की, उस पूरी मस्जिद की income को ट्रीट करा जाता है, ठीक है। तो these are what artificial judicial banks हो गए, ठीक है, HDFC, ICI, SBI, ये क्या है? ये सब आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन है। Clear? And the last point is BOI, body of individual, and AOP, association of person. Body of individual and BOI and AOP, association of person, ये कंबाइंड income हो गई। देखो body of individual, individual word मैंने कहां पर कहां देखा है? ये वाला। अगर दो या दो से ज्यादा लोग, दो या दो से ज्यादा लोगों की income कंबाइंड बेसिस पर शो होती है एक साथ, तो उसे कहा जाता है body of individual. For example मैं इसको आपको बताऊं, लाइक मिस्टर एक्स हैं और मिस्टर एक्स की अनसर्टेन डेथ हो गई, और जो प्रॉपर्टी है उनकी, वो उनका जो बिजनेस है, वर्क है, वो उनके को हायर्स के बीच में, जो उनके लीगल रिप्रेजेंटेटिव थे, उनके बीच में डिस्ट्रीब्यूट हो गया है, उनको संभालना है, ठीक है। अब ऑब्वियसली अगर हम बात करें, मान लीजिए मिस्टर एक्स के दो बच्चे थे, ए और बी, जो income है किसकी, उस पर्टिकुलर बिजनेस एक्टिविटी की, उसको पे करने के लिए कौन बाउंडेड है? ए एंड बी। कौन बाउंडेड है? जो को हायर्स है, ठीक है। तो इस सिचुएशन में जो income है दो लोगों की, वो कंबाइंड बेसिस पर ट्रीट होगी। That is what body of individual. इसे क्या कहा जाता है? बॉडी ऑफ इंडिविजुअल का नाम दिया जाता है। क्लियर? जहां पर भाई इंडिविजुअल वर्ड हो गया ना, इंडिविजुअल अकेला तो ठीक है, वो एज एन इंडिविजुअल ट्रीट होगा, लेकिन दो या दो से ज्यादा इंडिविजुअल एक साथ income ट्रीट करने, जैसे मैंने एग्जांपल दिया को हायर वाला केस, तो वो आपका बॉडी ऑफ इंडिविजुअल कहा जाता है। क्लियर? और एसोसिएशन ऑफ पर्सन का मतलब क्या है? बिल्कुल ठीक, जैसे यहां पे दो इंडिविजुअल जुड़े थे, पर्सन वर्ड हमने कहां पढ़ा? ये सारे पर्सन ही है, individual, HUF, partnership firm, company etcetera. तो मान लीजिए इंडिविजुअल प्लस HUF, तो दो कौन जुड़ रहे हैं? पर्सन जुड़ रहे हैं, एसोसिएशन ऑफ पर्सन। एक लोकल अथॉरिटी प्लस कोई पार्टनरशिप फर्म या प्लस कोई कंपनी, तीन भी जुड़ गए। तो कौन कौन जुड़ रहा है? Partnership firm, company, local authority. ये कौन है? पर्सन, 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 तीनों मिल गए, association of person. Okay, so income tax के बेसिस पर हमने भाई बोल तो दिया कि भाई tax किसको पे करना है? tax पे करना है पर्सन को। tax के पे करना है किसको? पर्सन को। अगर हम बात करें, डेफिनेशन की बात करें तो सेक्शन 2 सबसेक्शन 31, ठीक है, इसमें इसकी डेफिनेशन दी गई है और उसमें इन सब तमाम लोगों को कवर किया गया है। भाई छोड़ेंगे किसी को नहीं, tax सबसे लेना है। तो हर एक के लिए अलग अलग आइडेंटिटी जो है वो बनाई गई है और हर केस के लिए, हर अलग अलग पर्सन के लिए अलग अलग प्रोविजंस भी बनाए गए हैं। उन पर्सन में कौन कौन कवर हो रहा है वो हम देख रहे हैं, इंडिविजुअल्स, सोल प्रोप्राइटर्स, ठीक है, HUF, Hindu undivided families, आपका partnership firm, company, local authority, artificial judicial person, और अगर कॉम्बिनेशन हो तो या तो वो बॉडी ऑफ इंडिविजुअल होगा या एसोसिएशन ऑफ पर्सन होगा। Clear? So that is the simple meaning of person. ठीक है, होप ये समझ आपको आया होगा। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आगे हम बढ़ने वाले हैं मेन कंटेंट पर। ठीक है, ये हमने डेफिनेशन कवर करी किसकी? पर्सन की। नाउ अब दो चीजें हम डिस्कस करने वाले हैं और वो क्या है, आइए समझते हैं जरा। What are they? What are they? The first word is assessment year. Assessment year, ठीक है, और दूसरा है प्रीवियस ईयर, ठीक है, प्रीवियस ईयर। आने वाले समय में हम शॉर्टकट में इसको AY उसको PY कहा करेंगे, ठीक है। ये है क्या? फर्स्ट ऑफ ऑल फ्रेंडशिप कर लीजिए दोस्तों, किससे? इस वर्ड से, असेस वर्ड से। किससे? असेस। असेस का मतलब जब भी आए आप वर्बली इसको यूज करना सीखें, ठीक है, क्योंकि ऑब्वियसली कॉमर्शियल लैंग्वेज में असेस एक इंपॉर्टेंट वर्ड है। असेस का मतलब क्या? आप उसको टैक्सेबल दायरे के अंदर, एक पर्टिकुलर income को tax के दायरे के अंदर लाकर उसका अवलोकन कर रहे हैं, उसका हिसाब किताब कर रहे हैं, पता लगा रहे हैं कि उस पर income कितनी, income tax कितना लगेगा नहीं लगेगा। इस पूरे प्रोसेस को असेसमेंट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? असेसमेंट कहा जाता है। तो मैंने आपको अपनी जो फॉर्म्स हैं, अपनी जो income है उसकी शीट दी और मैंने आपको बोला बताओ भाई कितना tax लगेगा, तो आप देख रहे हो, अवलोकन कर रहे हो, बता रहे हो, फिर कैलकुलेट करके। So what you are doing, you are assessing my income, that is assessment. Okay, तो दो वर्ड हमारे पास है दोस्तों, एक असेसमेंट ईयर है और एक है प्रीवियस ईयर। इन दोनों का क्या लेना देना है, ये दोनों क्या इंडिकेट करना चाहते हैं टैक्सेबिलिटी के अंदर, आइए समझते हैं। देखिए, मान लीजिए आप जॉब करते हैं, ठीक है, आपकी income है या बिजनेस है, व्हाटएवर, मान लीजिए आप जॉब करते हैं और हमारा फाइनेंशियल ईयर, मैं फाइनेंशियल ईयर वर्ड यूज कर रहा हूं दोस्तों, अभी मैंने इन दोनों में से कुछ भी वर्ड यूज नहीं करा है। हमारा जो फाइनेंशियल ईयर है वो 1 अप्रैल को शुरू होता है, 1 अप्रैल को शुरू होता है और 31 मार्च पर खत्म होता है। ओके, तो नया साल शुरू हुआ 1 अप्रैल से, मान लीजिए मैं इसको नाम दे रहा हूं, it is 2017 16, क्या माने, चलो 16 मान लेते हैं, 2016।
क्लियर? आपने पूरे अप्रैल मंथ जॉब करी, मई जून जुलाई अगस्त काम किया, नवंबर दिसंबर अक्टूबर, पूरा साल बीत गया, पूरा साल बीत गया है, ठीक है। और अब ऑब्वियसली 31 मार्च आने वाला है, 31 मार्च आने वाला है। ये 31 मार्च ऑब्वियसली कौन सा हो जाएगा? 2017 हो जाएगा। और ये आपका ईयर कौन सा है? 16-17। ये क्या है? 16-17, ठीक है। तो 1 अप्रैल से आप काम कर रहे हैं, बिजनेस जनरेट कर रहे हैं, income जनरेट कर रहे हैं, सैलरी से, जॉब करके, बिजनेस से, व्हाटएवर, आपने income जनरेट करी अपनी। और आज है 31 मार्च, आज है 31 मार्च, शाम को ऑफिस से छुट्टी हुई 5 बजे, थक हार कर आप घर पहुंचे, ये लास्ट डेट है, अरे ये तो आखिरी दिन है इस फाइनेंशियल ईयर का, आज साल खत्म हो रहा है, अरे जल्दी भागो टैक्स जमा करने, नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगी। क्या ऐसा होता है? नहीं, ऐसा नहीं होता दोस्तों कि भाई 31 मार्च आया और भागो ऑफिस और अपना टैक्स जमा करके आओ, ऐसा नहीं होता है। बेसिकली अगर मैं बात करूं, गवर्नमेंट ने आपको खुला छोड़ दिया, भाई 16-17 तुम्हारा, ठीक है, जी भर के कमाइए जितना कमा सकते हो, अच्छी बात है, गवर्नमेंट को भी टैक्स ज्यादा मिलेगा, बिजनेस करिए, जॉब करिए, जो करना है करिए, पैसा कमाइए, लीगल एक्टिविटीज not illegal, ठीक है, पैसा कमाइए। और हमने आपको पूरे 12 महीने का पीरियड दिया है, ठीक है, टैक्स income जनरेट करने के लिए, ओके। अब आपने income जनरेट करी, 12 महीने का टाइम पूरा हुआ, अब 16-17 तो खत्म हो गया, 16-17 खत्म हो गया इस डेट पर, ठीक है। अब यहां पर आपने पूछा गवर्नमेंट से कि जी हमने income कमा ली है, अब आपको टैक्स जमा कराना है, कब आए, लेकिन ये साल तो खत्म हो चुका है। गवर्नमेंट ने कहा कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, अभी 16-17 खत्म हुआ ना, आप 16, इसको मैं बोल देता हूं 31 मार्च 2018, ये अगला साल हो गया। फिर आपने 16-17 में जो income जनरेट करी है, जो पैसा कमाया है, उस पर हमें टैक्स दे दीजिए, उस पर हमें टैक्स दे दीजिए। कब दे दीजिए? नेक्स्ट ईयर में, नेक्स्ट ईयर के दौरान 2017-18 में आप टैक्स जमा करा दीजिएगा। ओके, ये सिंपल सा प्रोसेस होता है। गवर्नमेंट ने पूरा साल दिया कि भाई ऐसा है, कमाओ, जी भर के कमाओ, ठीक है, और जब साल खत्म हो जाए आपका, पूरा ये टाइम आपका कंप्लीट हो जाए, तो हिसाब किताब लगा लेना कितनी income बनी, कितना टैक्स बना, और उस टैक्स को जमा करा देना कब? अगले साल 17-18 में। क्लियर? समझ आ गया दोस्तों? तो दोस्तों सबसे अब ये इन दोनों वर्ड पर हम आने वाले हैं, ये प्रोसेस आपको पता होना चाहिए। इस साल कमाया, टैक्स उससे अगले साल जाएगा। क्लियर? अब आपने पूरी income जनरेट किस ईयर में करी? आपने पूरी income जनरेट करी 16-17 में। किसमें करी? 16-17 में, हमारे एग्जांपल के हिसाब से। जिस ईयर ईयर में दोस्तों आप income जनरेट करते हैं उसे कहा जाता है पीवाई, प्रीवियस ईयर। उसे क्या कहा जाता है? Previous year. In short अगर आप कोई से आपसे कोई कहे कि भाई मुझे फलाना ईयर की अपनी income पर tax कैलकुलेट करना है, so you are calculating tax on his previous year income. आप उसकी प्रीवियस ईयर income पर tax कैलकुलेट कर रहे हो। और दूसरी चीज, हिसाब किताब आपने कब लगाया? आपने income जो है वो 16-17 की कंसिडर करी, लेकिन आपने हिसाब किताब कब लगाया? 17-18 में। तो ऑब्वियसली इसे कहा जाता है दोस्तों असेसमेंट ईयर। इसे क्या कहा जाता है? असेसमेंट ईयर कहा जाता है। होप आप लोगों को ये चीज क्लियर हो होगी। सिंपल सा फंडा है, इस साल आपने income कमाई, income जनरेट करी, tax उससे अगले साल पे होगा, ठीक है, 17-18 में। हालांकि पूरे साल भर जमा नहीं कराना tax, इसमें डेट्स होती हैं, गवर्नमेंट फिक्स करती है भाई जो इंडिविजुअल्स हैं वो इस डेट तक जमा करा दो, जो कंपनी है वो इस डेट तक जमा करा दो, लाइक 31 जुलाई तक जमा करा दो, कुछ के लिए 30 सितंबर है, कुछ के लिए अक्टूबर है, अलग अलग डेडलाइंस है। उसके बाद भी जमा करा सकते हो, लेकिन फिर फाइन पेनल्टीज लगते हैं, ठीक है। सो इन शॉर्ट जिस साल आपने income कमाई है उस साल tax नहीं पे करना, tax कब पे करना है? उससे नेक्स्ट ईयर में पे करना है। क्लियर? अच्छा सर, फिर ऐसे होता है क्या, एक साल income कमाई, एक साल tax पे करा, फिर उससे अगले साल income कमाई, फिर उससे अगले साल tax पे करा, ऐसे होता है? नहीं, ऐसा नहीं होता दोस्तों। 16-17 में आपने income जनरेट करी, 17-18 में आप tax पे कर रहे हैं इस income पर, लेकिन जो इससे पुराना साल था 15-16, ये भी एक प्रीवियस ईयर रहा होगा, ये भी एक प्रीवियस ईयर रहा होगा जिसमें income जनरेट करी गई है, लेकिन इस ईयर की income को असेस करा जाएगा, tax पे करा जाएगा 16-17 में। तो फिर 16-17 क्या बन जाएगा? असेसमेंट ईयर। किस साल के लिए? 15-16 के लिए। तो कहने का मतलब हर साल अपने आप में, every financial year 1 April 31 March अपने आप में क्या है? वो अपने आप में एक असेसमेंट ईयर भी है और अपने आप में एक प्रीवियस ईयर भी है। वो प्रीवियस ईयर है क्योंकि इस साल income जनरेट हो रही है और उस पर tax लगेगा अगले साल, लेकिन उस साल के दौरान ही tax पे हो रहा है किस पर? पिछले साल की income पे। तो हर एक ईयर अपने आप में एक असेसमेंट ईयर भी होता है और अपने आप में एक प्रीवियस ईयर भी होता है। अगर हम tax की बात करें, अगर सॉरी इसकी डेफिनेशन की बात करें, तो डेफिनेशन तो दोस्तों इनकी काफी सिंपल है। अगर मैं असेसमेंट ईयर की बात करूं, assessment year means a period of 12 months starts from 1st April of every financial year. 1st April of every year लिख लीजिए, ठीक है। सिंपल सी डेफिनेशन, 12 महीने का पीरियड है और वो 1 अप्रैल से शुरू होगा, that's it, ठीक है। And the same meaning obviously अगर मैं प्रीवियस ईयर की बात करूं तो उसकी डेफिनेशन भी आपकी काफी इजी है। सेक्शन का बात यहां पे करें हम तो it is previous year means, previous year means financial year. ये भी फाइनेंशियल ईयर है, कब? प्रीसीडिंग, पहले वाला, preceding the assessment year, preceding the assessment year, assessment year से पहले वाला आपका जो ईयर होगा। क्लियर दोस्तों? अब ये 12 महीने का हो गया, क्या ये भी 12 महीने का होगा? हाँ, यूजुअली प्रीवियस ईयर भी कितने महीने का होगा? 12 महीने का होगा, अगर उसने 1 अप्रैल से ही अपनी जॉब जो है वो शुरू करी हुई है। मान लीजिए साल के बीच में जॉब लगी, मान लीजिए जुलाई में लगी तो जुलाई से फिर मार्च तक काउंट होगा। मान लीजिए दिसंबर में लगी तो दिसंबर से मार्च काउंट होगा, तो वो चीज अलग है, that is a different scenario, ठीक है। बस हाँ, मैक्सिमम 12 महीने का हो सकता है, 12 महीने से कम का भी हो सकता है, ज्यादा का नहीं हो सकता। क्लियर? सो ये दोस्तों हमने चर्चा करी किसकी, कि असेसमेंट ईयर क्या होता है और डेफिनेटली प्रीवियस ईयर क्या होता है। अब यहां पर आगे एक इंटरेस्टिंग सी बात आ रही है। सर आपने समझा तो दिया कि भाई जो प्रीवियस ईयर है, जो असेसमेंट ईयर है, वो अलग अलग होते हैं, बिल्कुल ठीक। जो income हमने इस साल कमाई है, जिसे हम प्रीवियस ईयर का नाम देते हैं, उस पर tax लगता है नेक्स्ट पर्टिकुलर ईयर में, जो असेसमेंट ईयर है, बिल्कुल ठीक है। लेकिन दोस्तों कुछ केसेस ऐसे भी होते हैं, कुछ केसेस ऐसे भी होते हैं जिसमें कि भाई असेसमेंट ईयर और प्रीवियस ईयर सेम है, जिसमें असेसमेंट ईयर और प्रीवियस ईयर सेम है। सर ये कंफ्यूजन कहां से आ गई? नहीं, कंफ्यूजन नहीं है। नॉर्मली अगर हम पूरे नियम की बात करें तो वो ठीक है आपकी बात, इस साल कमाया अगले साल tax दो, अगले साल फिर कमाओ, उस अगले साल उसका tax दो, ठीक है, प्रोसेस समझ में आ रहा है। लेकिन कुछ सिचुएशंस को ध्यान में रखते हुए, कुछ सेंसिटिव इश्यूज को ध्यान में रखते हुए, कई बारी जिस साल कमाया है उसी साल tax लगा देना पड़ता है। मतलब previous year and assessment year both are same. हमने भी क्या पढ़ा कि भाई असेसमेंट ईयर जो है वो प्रीवियस ईयर से अगले वाला साल होता है, ठीक है। लेकिन कुछ एक्सेप्शंस हैं, एक्सेप्शंस हैं, that is PY and AY are same, कि प्रीवियस ईयर और असेसमेंट ईयर दोनों सेम होते हैं। वो कौन कौन से केसेस हैं दोस्तों? सबसे पहला point, shipping business controlled by non resident, shipping business controlled by non resident. Sir इसका मतलब क्या हुआ? इजी है दोस्तों, देखिए नॉन रेजिडेंट मतलब वो इंडिया का जो नागरिक है वो नहीं है, जो इंडिया का नागरिक है नॉन रेजिडेंट, वो यहां का रहने वाला नहीं है, बाहर का रहने वाला है। नॉन रेजिडेंट क्या होता है, रेजिडेंट क्या होता है, ये भी हम आने वाली क्लासेस में करेंगे, ठीक है। लेकिन सीधी सी बात है, जो उसका जहाज है जो यहां पे बिजनेस करने के लिए आया है वो इंडिया को बिलोंग नहीं करता, ठीक है। तो अगर कोई भी नॉन इंडियन शिप, या आप कह सकते हो नॉन रेजिडेंशियल शिप या शिपिंग बिजनेस इंडिया आया, कारोबार करा, अब वो जा रहा है अपने देश, ठीक है, उस सिचुएशन में भैया जो तूने पैसा कमाया है अपने बिजनेस से इंडिया में अपनी एक्टिविटीज करके, उस पर इमीडिएटली आप tax पे कर दीजिए, क्योंकि पता नहीं नेक्स्ट ईयर आप आएंगे या नहीं आएंगे। अब जा तो रहे हैं टाटा बाय, ये बोल के भी जा रहे हैं हाँ जी हम अगली बार आएंगे, लेकिन ऑब्वियस सी बात है कौन आने आता है, ठीक है, गारंटी थोड़ी ना आएंगे, हमारे माल्या जी नहीं आ रहे। तो सिचुएशन यहां पर क्या है कि भाई ऐसा है, ये अपने देश चले जाएंगे, कहां हम इनके पीछे पीछे घूमते रहेंगे अगले साल। एक काम करो, इमीडिएट बेसिस पर अपना tax देके जाओ, हमें भी माफ करो और तुम भी खुश रहो। तो ऑब्वियसली इस सिचुएशन में अगर शिपिंग का जो बिजनेस है, जो शिप है, जो नॉन इंडियन शिप है, नॉन रेजिडेंशियल शिप है, यहां से जा रहा है काम करके, तो उसकी income पर तुरंत का आपका tax लगा दिया जाता है। ठीक है, ऑब्वियसली नेक्स्ट पॉइंट इसमें निकल के आता है, a person living India, living छोड़कर जा रहा है India on permanent basis. ठीक है, एक इंडिविजुअल इंडिया को परमानेंट बेसिस पर, ठीक है, जो है छोड़कर जा रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है, मान लीजिए आप हैं, ठीक है, मर्जी भाई आपकी, आप छोड़ के जा रहे हो इंडिया, ठीक है, अभी हम बाहर जॉब लग गई, हम प्रोफेशनल लेवल पे खूब कमाएंगे। अब आप जो है मान लीजिए अप्रैल 2017 में इंडिया से जा रहे हैं, ठीक है, इंडिया से जा रहे हैं। अब ये डेट कौन सी है, 17-18, मतलब सॉरी ये ईयर कौन सा है, 17-18। ये साल कब खत्म होगा? आज से 10-11 महीने बाद, 31 मार्च को, ठीक, 18 को, और उसके बाद अगला ईयर आएगा tax पे करने वाला। सरकार इतना थोड़ी ना वेट करेगी आपका। गवर्नमेंट कह रही जा रहे हो जाओ, ठीक है, कोई बात नहीं, आपने रूल्स पूरे कर लिए, हाँ जी कर लिए, लेकिन ऐसा है भैया अपने income tax के सारे जो नियम है वो सब पूरे करके जाइए, पे करके जाइए, असेसमेंट दिखा के जाइए, क्योंकि अगले साल फिर वही बात है, हम कहां आपके पीछे घूमते रहेंगे, काम करते रहेंगे। ठीक है, तो इस चीज को अवॉइड करने के लिए भाई जा रहे हो जाओ, खुशी खुशी जाओ, तुम भी फ्री हो जाओ, हम भी फ्री हो जाएं, हमारा tax दे दो, टाटा बाय बाय। ठीक है, so in this case, in this situation हम क्या देख रहे हैं कि अगर कोई पर्सन परमानेंट बेसिस पर इंडिया छोड़ के जा रहा है, जैसे यार not you only, आप क्रिकेट मैचेस देखते हैं, आईपीएल देखते होंगे, ठीक है, अब जो फॉरेन प्लेयर्स हैं वो इंडिया आते हैं, खेलते हैं, 2-3 महीने खेलते हैं, पैसा कमा के चले जाते हैं। अब अगले साल आए आना है तो भाई ऑन the spot उनकी income है, tax कैलकुलेशन करके पूरा करके उनको फ्री करिए और अपना tax जो है रखिए। तो वो चीज क्या है कि भाई वो इंडिया छोड़कर जा रहे हैं परमानेंट बेसिस पर, पर क्या पता अगले साल ना आए, तो ऑब्वियसली बात परमानेंट बेसिस ही मान के चलेंगे उस सिचुएशन में, उनकी असेसमेंट उसी साल तुरंत हो जाती है। ठीक है, उसके बाद next, business created for particular events only, particular events only. For example my friends, joint venture. ठीक है, फॉर एग्जांपल जॉइंट वेंचर, या कोई पर्टिकुलर इवेंट्स जो कराए जाते हैं, जैसे जॉइंट वेंचर की बात कर लेते हैं, मिस्टर ए मिस्टर बी, आप हो गए ए, मैं हो गया बी, ठीक है। एक प्रोजेक्ट आया कि भाई ये बिल्डिंग बनानी है, ठीक है, इसमें पैसे की कमाई हो जाएगी हमारी ठीक ठाक, तो हम दोनों ने मिलकर अपना काम पार्टनरशिप क्रिएट कर ली, मान लो छोटे से टाइम के लिए, हमने 6 महीने में कंस्ट्रक्शन कंप्लीट करी, सौंप दिया और पैसा कमा लिया। अब हमारी पार्टनरशिप खत्म, हमारा जॉइंट वेंचर खत्म, ठीक है। हालांकि पार्टनरशिप और जॉइंट वेंचर में डेफिनेशन में अलग होता है, हमारा जॉइंट वेंचर खत्म, ठीक है। अब गवर्नमेंट क्या है, अगले साल का इंतजार नहीं करेगी। आपका ये जॉइंट वेंचर इस स्पेसिफिक पर्पस के लिए क्रिएट हुआ था, हमने कहा हाँ। क्या आपने प्रोजेक्ट पूरा कर दिया? हाँ जी हाँ। आपकी income पूरी हो गई, आपको income रिसीव हो गई, मिल गई जी, तो tax दो, आप घर बैठो, हम भी फ्री। तो सीधी सी बात है, अगर किसी स्पेसिफिक इवेंट के लिए अगर कोई भी बिजनेस क्रिएट होता है तो ऑब्वियस सी बात है उस पर इमीडिएट बेसिस पर आप tax लगा देंगे उसी साल पे, अगले साल का इंतजार नहीं होगा। भाई कुछ दिन पहले जस्टिन भैया क्या कहते हैं इंडिया आए थे, ठीक है, उसका इतना बड़ा इवेंट जो है, सस्ती सस्ती टिकट थी काफी वहां पे, ठीक है, मात्र 75,000 रुपए की टिकट थी, तो लोग वहां गए, तो जो इवेंट ऑर्गेनाइजर्स थे उन्होंने क्या कहते हैं पैसा कमाया उससे। अब ऑब्वियस है वो इवेंट पूरा हो गया, सारी ऑब्लिगेशंस पूरी हो गई, तो इस सिचुएशन में अगर हम देखें क्या होगा, इस सिचुएशन में उस इवेंट की income पर तभी टैक्सेबल असेसमेंट उसकी तभी हो जाएगी, उस पर तभी tax लगा दिया जाएगा, ठीक है। तो यहां पर क्या है, दोनों ईयर आपके सेम है। And similarly discontinued business, कोई बिजनेस कोई पार्टनरशिप डिसकंटिन्यूड हो गया, खत्म हो गया, क्लियर। भाई मान लीजिए कोई बिजनेस शुरू हुआ था 14-15 में, ठीक है, तो 14-15 का ये कौन सा है, प्रीवियस ईयर है। 14-15 की जो असेसमेंट है वो कब होगी, 15-16 में होगी, अगले साल होगी, ठीक है। बिजनेस चलता रहा, 15-16 आ गया, काम चलता रहा, ठीक है, इसकी असेसमेंट कब होगी, 16-17 में होगी। अगला साल आया 16-17, लेकिन इस साल जुलाई 2016 में ये बिजनेस बंद हो गया, अब आगे काम नहीं कर रहे हैं, तो इसी साल निपटाओ भाई, अगले साल तक ले जाने की जरूरत नहीं है। 16-17 के अंदर ही इसकी सारी अकाउंटिंग, सारी असेसमेंट, सारी tax लायबिलिटीज जो भी हैं उनको पे आउट करिए और फ्री हो जाइए। तो दोस्तों ये वो केसेस, हमने सिंपल एक मीनिंग समझी कि भाई क्या नाम है आपका, जो भी पर्टिकुलर प्रीवियस ईयर है, एक income जनरेट आपने करी है, उसकी टैक्सेबिलिटी अगले साल होगी, जिसमें कमाया वो प्रीवियस ईयर, उससे अगला साल जब tax दिया असेसमेंट ईयर। लेकिन कुछ सर्टेन केसेस में दोनों सेम है, प्रीवियस ईयर भी असेसमेंट ईयर भी, मतलब इस साल income कमाई, इसी साल tax देखो। ये कौन कौन से, non shipping business, non residential shipping business, कोई बाहर वाला कंट्रोल कर रहा है, ऐसे ही अगर कोई इंडिया छोड़कर जा रहा है परमानेंट बेसिस पर, भैया tax लायबिलिटीज अपने सारा हिसाब किताब पूरा करके जाइए। Business created for particular events only, कोई भी association of person, body of individual, कोई भी पार्टनरशिप, जॉइंट वेंचर क्रिएट हुआ एक स्पेसिफिक इवेंट के लिए सिर्फ, वो इवेंट पूरा हो गया, खत्म, टैक्स पे लायबिलिटी पे करिए और घर बैठिए। और डिसकंटिन्यूड बिजनेस, इंतजार नहीं करेंगे अगले साल का, एक्टिविटीज खत्म हो चुकी है बिजनेस की, उसका हिसाब किताब इमीडिएट बेसिस पर फिनिश करिए। तो दोस्तों ये वो केसेस हुए जब असेसमेंट ईयर और प्रीवियस ईयर दोनों सेम रहते हैं। होप आप लोगों को ये चीज क्लियर हुई होगी। अब यहां पर इसको मैं हटा देता हूं, <clears throat> आगे बढ़ते हैं, आते हैं अगली हेडिंग पर। ठीक है, ऑलमोस्ट हमने बेसिक चीजें जो हैं हमें मालूम होनी चाहिए वो हमने करी हैं, कुछ धीरे धीरे और उसमें पॉइंट जो हैं वो कवर करेंगे आने वाले कंटेंट में। Now we are moving to a very main word and a very simple word, and that is what, and that is what assessee. That is what assessee, ASSESSEE। ठीक है, सेक्शन की बात करें तो सबसेक्शन 2, सॉरी सेक्शन 2 सबसेक्शन 7, और सारी डेफिनेशन सेक्शन 2 में ही होती है <clears throat> जितने भी एक्ट्स वगैरह बनते हैं। Okay, so who is assessee? First of all meaning is, definition तो लंबी चौड़ी है, वो तुम बाद में बात कर लेंगे, पर असेसी होता कौन है? सिंपल, असेसमेंट वर्ड मैंने आपको बताया, असेसमेंट वर्ड से हमें फ्रेंडशिप करनी है अच्छे तरीके से, इस वर्ड का यूज करना है। सो असेसमेंट ईयर का मतलब जिस ईयर में हम income का हिसाब किताब लगाकर टैक्स पे कर रहे हैं, ठीक है, that is assessment year. क्या कर रहे हैं आप? सर हम असेसमेंट कर रहे हैं, हम income को असेस कर रहे हैं। ओके ठीक है, किसकी income को? असेसी की income को। किसकी income को? असेसी की income को। सीधी सी बात है, आप जो कैलकुलेशन कर रहे हो, जो अकाउंट्स को चेक कर रहे हो, जो पूरा आपका स्टेटमेंट्स तैयार कर रहे हो, टैक्स कैलकुलेशन कर रहे हो, प्लानिंग कर रहे हो, टैक्स बचा रहे हो, व्हाटएवर, किसके लिए? एक पर्टिकुलर पर्सन होगा ना जिसने आपको जिम्मेदारी दी है, वो इंडिविजुअल है, पार्टनरशिप फर्म है, कंपनी, व्हाटएवर, ठीक है, उसने आपको जिम्मेदारी दी है कि भाई मेरी जो टैक्सेबिलिटी है वो फाइंड करके बताइए और जो जो ऑब्लिगेशंस है उनको पूरा करिए। तो किसकी? असेसी। वो कौन है? वो असेसी है। जो भी पर्टिकुलर इंडिविजुअल, जो भी सॉरी not individual only, जो भी कोई पर्टिकुलर पर्सन लायबल है, जो भी पर्टिकुलर पर्सन लायबल है टैक्स पे करने के लिए, टैक्स पे करने के लिए, या फिर कोई सम, कोई भी अमाउंट जो उसको पे करना है income tax के तहत, ठीक है, गवर्नमेंट को, सीबीडीटी को, ऑब्वियसली उसे क्या कहा जाता है? असेसी कहा जाता है। जिसके लिए आप टैक्स की कैलकुलेशन करेंगे उसे असेसी कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, तो ये सबसे सिंपल वर्ड हमारा है। नॉर्मली जितने भी क्वेश्चंस होते हैं उसमें mister X, mister A, Ram, Shyam, Ghanshyam जो भी होगा, तो वो सब कौन होंगे? वो असेसी होंगे जिनके लिए आप income tax की कैलकुलेशन करेंगे। क्लियर? तो मैं प्रॉपर डेफिनेशन की बात कर लेता हूं। Assessee means, assessee Means a person by whom any tax or any sum of money, any sum of money is payable under the act, under the act, ठीक है। It includes, ठीक है, मतलब नॉर्मल जिसके लिए tax कैलकुलेट कर रहे हैं वो तो है ही, ठीक है। इसके अलावा असेसी में कौन कौन कवर होते हैं? लीगल रिप्रेजेंटेटिव्स, लीगल रिप्रेजेंटेटिव्स, लाइक जैसे मैंने बोला ना भाई स्कूल्स हैं, ठीक है। अब स्कूल्स का, अब भाई स्कूल को tax पे करना है, tax पे नहीं करा तो स्कूल को पकड़ लोगे? नहीं, आप किसको पकड़ोगे? उनके जो चेयरमैन हैं, उनके जो ट्रस्टीज हैं, उनके जो प्रिंसिपल हैं, इन शॉर्ट जिनके ऊपर जिम्मेदारियां हैं, तो वो लीगल रिप्रेजेंटेटिव्स हैं। जैसे होता है कि नॉर्मली पूरा का पूरा बिजनेस जो है एक नाम पे चल रहा है, किसी मंदिर के नाम पे, नहीं मंदिर का नाम बिजनेस तो नहीं बोल सकते, लाइक बैंक्स हैं, लाइक आपका क्या कहते हैं कोई भी इंस्टीट्यूशन है, तो उनको इंस्टीट्यूशंस को, बैंक्स को प्रेजेंट करने के लिए कोई ना कोई लीगल रिप्रेजेंटेटिव होता है। वो चेयरमैन हो सकता है, वो उनका सीईओ हो सकता है, वो उनका प्रिंसिपल हो सकता है, व्हाटएवर। The college में डीन्स होते हैं, तो they are responsible person. Who are they? They are legal representative of that particular person. Clear? ठीक उसी तरीके से डीम्ड असेसी, डीम्ड असेसी, डीम्ड का मतलब मानना ही पड़ेगा, यही है, इसी को पकड़ो भाई। जैसे नॉर्मली मिस्टर एक्स हैं, मिस्टर एक्स एक एनआरआई हैं, वो बाहर रहते हैं, लेकिन उनका एक कारोबार इंडिया में भी चलता है। अब वो इंडिया बहुत कम आते हैं, यहां पर उन्होंने अपॉइंट करा हुआ है ए को उस बिजनेस को संभालने के लिए कि भाई आप जिम्मेदार हैं यहां पे इस काम को संभालने के लिए। अब ऑब्वियसली वो बिजनेस किसका है? वो एक्स का है, तो एक्चुअल असेसी कौन हुए? एक्स हुए। लेकिन यहां पर एज एन एजेंट कौन काम कर रहा है? A. So A is deemed assessee of किसका? एक्स, कि भाई यहां पर जिम्मेदारी आपको उठानी पड़ेगी। तो ये कौन है? ये डीम्ड असेसी है। ठीक इसी तरह से assessee in default, assessee in default. Sir ये असेसी इन डिफॉल्ट इसका मतलब क्या हुआ? दोस्तों मैंने भी नहीं समझाऊंगा आपको, अभी आगे चलकर फर्दर क्लासेस में हम एक चैप्टर पढ़ेंगे, that is what TDS, that is what TDS, tax deduction at source. ठीक है, जब ये चीज आपको समझ आएगी, जब टीडीएस हम क्लियर कर लेंगे, तब मैं आपको इस पॉइंट का मतलब बताऊंगा। अभी बताऊंगा तो वो सिर के ऊपर से जाएगा, सर क्या हुआ क्या नहीं हुआ। हाँ, जिन लोगों को ऑलरेडी टीडीएस की जानकारी है बहुत अच्छी बात है, लेकिन इसके ऊपर चर्चा हम क्लास जब टीडीएस की पूरा करेंगे तभी उसके बाद मैं आपको बताऊंगा।
क्लियर दोस्तों? तो ये है असेसी जिसके लिए हम tax कैलकुलेट करते हैं। वो खुद मेन इंडिविजुअल भी हो सकता है या फिर it includes कोई लीगल रिप्रेजेंटेटिव भी, डीम्ड असेसी लाइक एजेंट और असेसी इन डिफॉल्ट। तो यहां पे हमने असेसी की डेफिनेशन दोस्तों क्लियर करी। तो आज की क्लास में हमने काफी मेन पॉइंट्स income tax के बारे में पढ़े। First of all income tax होता क्या है? तो कंपलसरी पेमेंट गवर्नमेंट को की जाती है income के ऊपर, रूल्स एंड रेगुलेशन के अकॉर्डिंग, वो income tax है दोस्तों। उसकी कंबाइंड स्टडी करी जाती है पांच चीजों को मद्देनजर रखते हुए। income tax एक्ट है, income tax रूल है, हमारा एनुअल बजट जो पेश होता है वो, सर्कुलर्स, रूल्स एंड रेगुलेशन जो इंप्लीमेंट करती है CBDT, central board of direct taxation, and ठीक उसी तरीके से जो जुडिशियल डिसीजंस आते हैं उनका भी ध्यान रखा जाता है। ठीक है, आगे हम आए, tax कौन पे करता है? tax पे करता है पर्सन। आप मैं पर्सन नहीं है, पर्सन बहुत बड़ी डेफिनेशन हो गई। ठीक है, उसमें कौन आ गए? उसमें इंडिविजुअल आ गए, उसमें HUF आ गए, partnership firm, companies, local authorities, association of person, body of individual, ये सारे पॉइंट्स हमने पर्सन के अंदर कवर करे। फिर हम आए assessment year, previous year, basic knowledge, जिस साल आपने income जनरेट करी है that is previous year, लेकिन जिस साल income कमाई है उस साल टैक्सेबिलिटी जारी नहीं होती, वो कब होगी? उसके next year, that is what assessment year, उसकी फिर उसके नेक्स्ट ईयर। तो हर ईयर अपने आप में क्या है? असेसमेंट ईयर भी है, हर ईयर अपने आप में क्या है? प्रीवियस ईयर भी है। हाँ, कुछ केसेस हमने पढ़े जिसमें दोनों आपके सेम रहते हैं, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं होता। ठीक है, शिपिंग बिजनेस नॉन रेजिडेंट का, कोई पर्सन परमानेंट बेसिस पर इंडिया छोड़कर जा रहा है, तो वो सारे एग्जांपल हमने डिस्कस करे, इवेंट की ऑर्गेनाइजेशन की बात करी, डिसकंटिन्यूस बिजनेस की बात करी। And the last word but not the least, assessee. ये कौन है जिसके लिए सारा झमेला है? झमेला तो नहीं कह सकते ऑब्वियसली, काम है भाई, income tax देना ही है। तो असेसी जिसके लिए हम income tax कैलकुलेट करना सीखते हैं। क्लियर? तो यहां पर दोस्तों आज की क्लास में इतना ही रखेंगे। नेक्स्ट क्लास में, आने वाली क्लास में we are starting with the computation of total income. Total हमने स्टार्टिंग में बोला था ना कि पर्सन tax देता है अपनी टोटल income पे, अगर वो लिमिट क्रॉस कर जाए तो स्लैब रेट। तो वो स्लैब रेट्स क्या है, वो टोटल income कैलकुलेट कैसे होगी, हमें किन किन प्रोविजंस का, किन किन चीजों का ध्यान रखना है, वो तमाम चीजें हम अगली क्लास में दोस्तों शुरू करेंगे। होप आप लोगों को वाली क्लास समझ आई होगी। कोई क्वेरीज है, कोई भी डाउट है, डेफिनेटली आप भेज सकते हैं। ठीक है, और नेक्स्ट क्लास में हम शुरू करेंगे कंप्यूटेशन ऑफ टोटल income. तो मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट क्लास में। Thank you.